साकेत माइनेनी और यूकी भामरी के शांदार प्रदर्शन की मदद से भारत ने डेविस कप एशिया ओशियान अग्रूप के एक मुकाबले के पहले राउंड में चीनी ताइपे पर पांच शूनिय से हराने में सफलता पाई शनिवार को भारत को यूगल में जीत दिलाने में एहम भूमी का निभाने वाले माइनेनी ने एकल मुकाबले में भी अच्छी फॉर्म जारी रखी भारती कफ्तान ने टी चेन के खिलाफ मेरतन एकल जीतने वाले सोमदेव देव वर्मन की जगा इस मैच में उन्हें खिलाने का फैसला किया रैंकिंग में 313 स्थान पर काबिस 26 वर्षय मायनेनी को अपने से उंची रैंकिंग पर मौझुद खिलाडी सुंग हुआ यांग को चौथे मैच में 6-1, 6-4 से पराजित किया भारती खिलाडी ने इस मुकाबले को महज 48 मिनिट में अपने नाम कर लिया दूसरे रिवर्स सिंगल में टी चैंट की जगा खेलने वाले सीन यिंग पैंग ने अपनी टीम को जीत दिलाने का भरसक प्रायतन किया लेकिन यूकी भामडी उनसे कई बहतर साबित हुए यूकी ने पूरी तरह से दबदबा बनाते हुए अपनी दूसरी जीत दर्ज की और पैंग से उन्हें कोई परेशानी नहीं हुई यूकी ने 7-5, 6-0 के स्कोर से महज 55 मिनिट में शांदार जीत दर्ज कर ली इससे पहने भारती टीम में दोनों एकल और यूगल को भी अपने नाम किया था भारत में चीनी ताइपे को 2009 में भी उसकी सरजमी पर उससे हराया था इससे भारत का चीनी ताइपे पर जीत का रेकॉर्ड दो शून्य हो गया है भारती टीम अफ विश्व गूरूप प्लेओफ में जगे बनाने के लिए अप्रेल में कोरिया से भुड़ेगी स्पोर्ट्स डेस्क डीडी निउस